हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज इंटरनेशनल women's day है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए, उनके ऊपर जो पहले से जितनी पाबंदियाँ थी उन सभी को कम करने के लिए, महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए, महिलाओं की शिक्षा पे ध्यान देने के लिए और इस तरह की तमाम चीज़ें जो महिलाएँ जिन चीज़ों से दूर थी, जिस जिस तरह से समय बढ़ रहा है तो महिलाओं की भागीदारी धीरे धीरे समाज में बढ़ रही है। लेकिन पुराने समाज में महिलाओं के लिए इतनी आज़ादी नहीं थी और आज धीरे धीरे जैसा कि हमारे देश में प्रधानमंत्री भी महिला रह चुकी हैं, श्रीमती इंदिरा गांधी, राष्ट्रपति भी रही हैं महिला और कई बड़े बड़े पदों पे महिला हैं। और वो महिलाएँ इसलिए उन बड़े बड़े पदों पे पहुँची थी, इसलिए उन बड़े बड़े पदों पे पहुँची हैं क्योंकि उनके घर वालों ने बेटे और बेटी में भेदभाव नहीं किया। उनके घर वालों ने अपनी बेटी को भी बेटे की तरह समझा। जैसा कि हिंदू समाज में है या ज़्यादातर किसी भी समाज में हो, बेटे को ज़्यादा तवज्जो दी जाती है और बेटी को कम तवज्जो दी जाती है। इसीलिए बेटियाँ कम पढ़ी लिखी रह जाती हैं और बेटे को लोग ठीक ठाक पढ़ा देते हैं। और बेटियों का, बेटियों के ऊपर जो अत्याचार होता है, महिलाओं के ऊपर अत्याचार होता है, उसका सबसे बड़ा कारण जो है वो ये है कि महिलाएँ कम पढ़ी लिखी हैं और कम पढ़ी लिखी होने की वजह से उनके साथ उनके जो साथ रहने वाले लोग हैं, उनके रिश्तेदार परिवार के लोग हैं, वो अत्याचार करते हैं। अगर महिला पढ़ी लिखी होगी, सशक्त होगी तो वो उसके ऊपर अत्याचार नहीं हो सकते हैं। तो इस इंटरनेशनल women's day को सिर्फ इसलिए ये फेसबुक पे या सोशल मीडिया पे डालने के लिए नहीं होना चाहिए कि आपने फ़ोटो डाली international women's day, happy women's day करके, लेकिन आप अपने समाज में इस महिलाओं की स्थिति के लिए कुछ सोचते नहीं हैं, अपने घर की महिलाओं को सम्मान नहीं देते हैं, उन्हें अधिकार नहीं देते हैं। तो अगर महिलाओं को सशक्त बनाना है, अगर इस फेसबुक की दुनिया से बाहर आके लोगों को कुछ करना है तो अपने आसपास की महिलाओं को, अपनी घर की महिलाओं को सम्मान दें, उन्हें बराबर का हक दें, बराबर में खड़े होने का अधिकार दें। जब आप उनको बराबर में खड़े होने का अधिकार दोगे और उनको इस सारी चीज़ों से जो उन्हें नहीं मिल पाती हैं, जो सम्मान नहीं मिल पाता है वो दोगे, तो तभी ये एक्चुअल में आप happy women's day कहलाने लायक होगे।